आरेवा के सभी सदस्यों को नमस्कार। मैं Jhunjhunu में सर्किट हाउस से आप सभी को संबोधन कर रहा हूँ। आज 17 अक्टूबर और कल बीता हुआ 16 अक्टूबर को हमारे आठवां AGM यहाँ पे हुआ था और काफ़ी मात्रा में लोग पार्टिसिपेशन किया। इससे पहले मैं और कुछ कहूँ, हम हमारे जो आरेवा Rajasthan यूनिट के प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी और उनके साथ जो कार्रवाई में मदद दी है, जो इतना अच्छा अरेंजमेंट था यहाँ पे, उसके अलावा जो हमारे गेस्ट, हमारे जो विभिन्न जगहों से इंडिया, नेपाल से यहाँ पे जो सदस्य आए थे एक दो दिन पहले, उनका जो है इन्होंने जो सत्कार किया है और जो जितनी अच्छी कार्रवाई की थी, जो कि AGM काफ़ी सफल रहा, उनका बंदोबस्ती कार्रवाई जो है काबिल तारीफ़ थे। और दोबारा मैं यहाँ के प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी और सदस्य को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ। और इसके अलावा जो भी जितने सारे जो लोग आए थे, महिला का भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पार्टिसिपेशन था, करीब 40 से ज़्यादा महिला भी आए थे देश के विभिन्न भागों से। उन उन सभी को मैं अभिनंदन करता हूँ और मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि वो जो आए, अभी जो है जाना शुरू किया है अपनी अपनी जगह पर, सुखी हालत में अपनी जगह पहुँचे और स्वस्थ रहें हमेशा और आरेवा के लिए वो जो है कार्य करते रहें। और कल जो AGM में विशेष करके जो आकर्षण था, हमारे Patron in Chief Major General Karnik sir, जो आज अस्सीवां साल पहुंच चुका है, एटीथ बर्थडे जो हमने अरेंज किया है यहाँ सेलिब्रेशन करने के लिए, उनको पता नहीं इसके बारे में। उनका जो पार्टिसिपेशन था, जो हमारे आठ AGM में केवल वो दो AGM जो केरल में हुआ था, त्रिशूर और कन्नूर में, कन्नूर में, वहाँ पे पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद जो उनके हेल्थ के कारण या किसी कारणवश वो अभी तक नहीं आए थे, तो उनका जो पार्टिसिपेशन और जोशीला भाषण और उन्होंने जो कहा कि असम राइफल्स का जो ड्यूअल कंट्रोल है, जो अभी कोर्ट में है, उसका जो है हमारे फेवर में ही उनका फैसला आएगा और हम तब तक इस एसोसिएशन से जुड़े रहेंगे जब तक ये ड्यूअल कंट्रोल का एक फैसला नहीं होता है। इसके अलावा कल जो है विशेष करके हमारे लेफ्टिनेंट जनरल मंदाता सर, जो 22 आसाम राइफल को कमांड कर चुके हैं, उनका उपस्थिति था। वह जो है काफ़ी कठिन समय से गुजर रहा है अभी। उनके मिसेस जो है जयपुर हॉस्पिटल के ICU में एडमिट है। देखिए, उनका जो है दो तीन दिन बाद जो है सर्जरी होना है। ऐसी अवस्था में भी वो आए और लोगों से मिले, AGM की कार्रवाई को सुना ध्यान से और उन्होंने भी भाषण दिया। और भाषण में उन्होंने यह कहा कि असम राइफल से वो काफ़ी प्रभावित है। 22 असम राइफल्स को जो है श्रीलंका में जो इंडियन पीस कीपिंग फोर्स जो गए थे वहाँ पे, वहाँ पे लेकर गए थे और काफ़ी तारीफ़ की उन्होंने असम राइफल्स के जवानों की, जो उनकी क्षमता है सीआईसीटी ऑपरेशन के लिए। और उन्होंने अपना भी ओपिनियन दिया कि असम राइफल्स ड्यूअल कंट्रोल से मुक्ति पाके मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में जाना चाहिए और पूरे बेनिफिट का वो हकदार है। इस कार्रवाई में उन्होंने कहा कि वो एसोसिएशन के साथ है, जो भी मुझे बताया जाता है लेटर लिखना हो या किसी को जाकर मिलना हो तो ज़रूर करेंगे। तो मैं दोबारा जनरल मंदाता सर को मैं मिल रहा हूँ जयपुर में, क्योंकि आज हम जयपुर जा रहे हैं और उन्नीस तारीख को ही मैं यहाँ से जाऊँगा। उससे पहले जो है जनरल मंदाता साहब से मैं मिलकर ब्रीफिंग दूंगा सर को, और यह जो है हमारे एसोसिएशन के लिए काफ़ी मददगार सिद्ध होगा। और जो हमने कार्रवाई की है, AGM जो है काफ़ी बढ़िया रहा, एजेंडा पॉइंट्स के वक्त जो है डिस्कशन हुआ, काफ़ी सदस्य जो है खुश हुआ। उसने आरेवा ऑल इंडिया की तारीफ़ की, जिसके चलते इतने साल कोई जो है तीस साल बत्तीस साल बाद जो है एक दूसरे को मिल रहे थे और काफ़ी प्रसन्नता हुई। और शाम को भी एक पार्टी का आयोजन किया गया था और सभी इतने प्रसन्न हैं आरेवा ऑल इंडिया से कि उसको हम मैं बयान नहीं कर सकता हूँ। इसके लिए सभी सदस्यों को नमस्कार, धन्यवाद है उन सभी का जो इतने दूर से अपने खर्च पे जो है यहाँ पे आए Jhunjhunu में, Rajasthan. और Jhunjhunu का विशेष महत्व है यहाँ का। यहाँ जो है भारत में सबसे ज़्यादा अधिक सैनिक रहते हैं और जितने गैलेंट्री अवार्ड जो मिला है सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पे Jhunjhunu में है। यहाँ ऐसा लगता है कि ये जो कंटोनमेंट एरिया की तरह इतने अच्छे जो शहर है, साफ़ सुथरा। और उसके अलावा जो यहाँ का विशेष मैंने देखा है, जो भी रास्ता है रोड, वह जो है फलाना फलाना ये जो महावीर चक्र, वीर चक्र उसके नाम पर है, ना कि यूजुअली जो पॉलिटिकल लीडर्स के नाम पे होते हैं। बहुत ही बढ़िया रहा यहाँ का जो प्रोग्राम और जो भी आए हैं हमारे पार्टिसिपेशन के लिए, अभी जाना शुरू हो चुका है, उनके लिए मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि वो अपने अपने जगह पर सुरक्षित पहुँचे और इस आरेवा की तरक्की के लिए भविष्य में भी काम करता रहें। और मैं फिर दोबारा रिक्वेस्ट करता हूँ, जितने असम राइफल्स के एक्स सर्विसमैन हैं, जल्दी से जल्दी इससे जुड़े, जो जुड़ा नहीं है, जो रिटायरमेंट आ रहे हैं, वो अभी जो है जल्दी से जल्दी इसका मेंबरशिप लीजिए, इसको एक ताकतवर एसोसिएशन का रूप दीजिए, ताकि हम अपने ऑब्जेक्ट में सफल हो जल्दी ही जल्दी। और सभी का जो है इंतज़ार रहेगा अभी या रह रहा है फर्स्ट नवंबर के हियरिंग के लिए। उसके बाद उस रिपोर्ट के साथ मैं दोबारा आपको बताऊंगा वीडियो के द्वारा। तब तक मुझे अनुवाद दीजिए, आज्ञा दीजिए। Thank you very much, good bye.